हाय गाइस, सबको स्वागत है TheNutriGurl चैनल पे। मेरा नाम है निताशा सिंह और आज मैं करने वाली हूँ Unboxing हमारे ओप्पो के Reno 10 5G की। इस फोन के लिए मेरे पास बहुत सारे कमेंट्स आए थे। मैंने ये फोन एक्चुअल में छोड़ दिया था, लेकिन इतने सारे कमेंट्स आए तो मैंने अब खरीद लिया है और आपके साथ आज करूंगी वीडियो शेयर, बताऊंगी आपको ये फोन हमारा कैसा है। मतलब इसका जो हमारा लॉन्च वीडियो था, आई I mean mean, सब लोगों का जो पहले दिन का वीडियो था वो तो आपने देख लिया होगा। अब बात करेंगे हम सीरियस टॉपिक पे कि मतलब एक्चुअल में ये फोन हमारा कैसा है। वैसे प्राइस की अगर मैं बात करूं तो ये है हमारा थर्टी थ्री थाउजेंड रुपीज के प्राइस का डिवाइस, जिसके अंदर आपको आठ जीबी RAM और दो सौ छप्पन जीबी Internal Memory मिल जाती है। तो फटाफट से खोलते हैं बॉक्स को और देखते हैं डिवाइस हमारा कैसा है। वैसे मेरे पास यहाँ पे आइस ब्लू कलर में है डिवाइस, और सबसे पहले तो नजर डालेंगे फोन के ऊपर ही। सो गाइज ये रहा फोन, आप देख सकते हैं आइस ब्लू कलर में देखने में डिवाइस हमारा काफी सही लग रहा है। यहाँ पे लुक वाइज अगर मैं बात करूँ तो डिवाइस की जो हमारी Reno 10 सीरीज के बाकी के डिवाइसेस की लुक थी वैसे ही सेम है। मतलब आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरे पास जो Reno 10 Pro Plus है वो पर्पल कलर में है, Reno 10 Pro है वो हमारे पास यहाँ पे ग्रे कलर में है और ये मेरा आइस ब्लू कलर में है। सारे कलर्स मैं आपको यहाँ पे दिखा रही हूँ। लुक देखी जाए तो तीनों की हमारी सेम नजर आ रही है। मतलब जो कैमरा मॉड्यूल है वो आपको सेम कैप्सूल शेप में मिल जाता है और मुझे काफी अट्रैक्टिव लगी लुक। मतलब थोड़ा सा डिजाइन चेंज होने से ना एक रिफ्रेश लुक सी आपको मिल जाती है। तो यहाँ पे भी आपको ओप्पो की जो रिफ्रेश लुक है वो देखने को मिल जाती है। अब अगर मैं बात करूँ डिवाइस की बिल्ड क्वालिटी के बारे में तो यहाँ पे ना ओप्पो में कहीं पे भी मेंशन नहीं मुझे देखने को मिला कि डिवाइस के अंदर आपको बैक में ग्लास मिलता है या प्लास्टिक मिलता है। तो जो फर्स्ट डे कंपनी जब भेजती है लोगों को पैसे, आई मीन फोन भेजती है, तो उस वो वाले मैंने सारे वीडियोस देखे, किसी ने भी नहीं बताया कि बैक में आपको बिल्ड क्वालिटी क्या मिलती है। मतलब मैट फिनिश मिलती है, देखने में बहुत अच्छा लग रहा है, ये तो सबने बताया, लेकिन एक्चुअल में बिल्ड क्वालिटी क्या मिलती है ये किसी ने नहीं बताया। तो मैंने क्या सोचा ना यहाँ पे एक टेस्ट करके देखते हैं। यहाँ पे तीनों पड़े हुए हैं, अब मैं इन तीनों के पीछे बैक में ना आप देखो यहाँ पे आवाज सुनने की कोशिश करो तो आप देख सकते हो कि इनमें जो एजी ग्लास यूज किया गया उसकी आवाज अलग है और जो हमारा ये Reno 10 है इसकी आवाज अलग आ रही है क्योंकि यहाँ पे हमें प्लास्टिक मिलता है। तो ये टेस्ट करके पता चला है, वैसे पता कहीं पे भी नहीं चल पा रहा था। और यहाँ पे डिवाइस के अंदर आपको प्लास्टिक की ही फ्रेमिंग देखने को मिलती है। वैसे अच्छी चीज डिवाइस के डिजाइन में ये आती है कि आपको यहाँ पे डुअल कर्व डिस्प्ले मिल जाता है। मेरा फेवरेट है यार, बहुत अच्छा लगता है। डिवाइस के अंदर ना एक प्रीमियमनेस नजर आती है। आपने सीधा पकड़ा हो ना फोन को, कोई आपके फोन में देख रहा हो तो उसको पता चल जाएगा कि यार कोई फ्लैगशिप सा, कोई प्रीमियम सा फोन यहाँ पे बंदे ने होल्ड किया हुआ है। तो बहुत ही मस्त लगता है मुझे तो। इसके अलावा आप देख सकते हैं कि डिवाइस के ऊपर आपको यहाँ पे स्क्रीन गार्ड भी लगा हुआ मिल जाता है। साथ ही बढ़िया चीज ये है कि डिवाइस के ऊपर आपको आयर ब्लास्टर भी मिल जाता है। उसके साथ सेकेंडरी नॉइस कैंसिलेशन माइक है, उसके साथ है हमारे स्पीकर्स। नीचे की साइड आपको स्पीकर ग्रिल के साथ टाइप सी पोर्ट मिलता है, माइक मिलता है और हमारी मिलती है सिम ट्रे। ये है हमारी हाइब्रिड सिम ट्रे, जिसके अंदर आप अपने दो सिम कार्ड या फिर एक सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड डाल सकते हैं।
5G सपोर्ट आपको यहाँ पे डिवाइस में मिल जाता है 14 बैंड्स में और वाटर सीलिंग भी आपको इसके ऊपर देखने को मिल जाती है। राइट साइड में पावर बटन के ऊपर आते हैं हमारे वॉल्यूम रॉकर्स, लेफ्ट साइड हमारी बिल्कुल क्लीन है। बैक में आते हैं हमारे ट्रिपल कैमरा सेटअप, जिसके अंदर आपको मिलता है चौसठ मेगापिक्सल का मेन कैमरा, उसके साथ बत्तीस का टेलीफोटो, आठ का अल्ट्रा वाइड और साथ ही एलईडी फ्लैश, नीचे ओप्पो की बैजिंग और फ्रंट साइड में हमारा सेल्फी कैमरा है बत्तीस मेगापिक्सल का। और आप देख सकते हैं कि बीजल्स आपको काफी कम देखने को मिलते हैं, मतलब हेड एंड चिन हमारा कम है और डिवाइस के अंदर जो डुअल कर्व डिस्प्ले आ रहा है उससे तो लुक हमारी काफी कमाल की आ रही है। मतलब डिवाइस के बैक में आपको यहाँ पे जो मैट फिनिश मिलती है, इसके ऊपर आपके फिंगरप्रिंट्स नहीं आएंगे। लुक वाइज देखने में हमारा डिवाइस काफी अच्छा लग रहा है, बस आपको प्रीमियम नहीं लगेगा, सॉलिड नहीं लगेगा, क्योंकि यहाँ पे प्लास्टिक की ही फ्रेमिंग है, प्लास्टिक की ही बैक है। वैसे डिवाइस हमारा ज्यादा हैवी नहीं है, लाइट वेट डिवाइस है। 185 ग्राम्स का अप्रोक्सीमेट वेट है इसका। आप इसको एक हाथ से इजीली होल्ड करके यूज कर सकते हैं। वैसे देखा जाए इस हिसाब से बैटरी आपको यहाँ पे बड़ी दी गई है 5000 एम ए एच की, और मुझे हमेशा ही लगता है स्टैंडर्ड 5000 ठीक है, सब फोन्स में होनी चाहिए, क्योंकि आज की डेट में यूजेज सबकी बढ़ गई है तो बैटरी भी हमें ज्यादा चाहिए। इसके साथ वैसे बॉक्स के अंदर आप देख सकते हैं आपको 67 वॉट का फास्ट चार्जर बॉक्स के अंदर मिल जाता है। ये अच्छी चीज है कि बॉक्स के अंदर ही आपको चार्जर मिल रहा है। साथ ही आपको टाइप सी केबल मिल जाती है, इजेक्शन पिन मिलती है, कुछ डॉक्यूमेंट्स मिलते हैं और हमारा बैक केस मिल जाता है। ट्रांसपेरेंट केस है हमारा, तो लुक आपकी डिवाइस की पूरी नजर आएगी। अब बात कर लेते हैं डिवाइस के हम यहाँ पे चिपसेट के बारे में। चिपसेट देखा जाए तो हमारा डिवाइस का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। यहाँ पे आपको मिलता है मीडियाटेक का Dimensity 7050 का चिपसेट, जिसका कि एंटूटू टेस्ट मैंने रन किया ना गाइस, तो यहाँ पे क्या है कि नॉर्मल वर्जन रन नहीं हुआ, लाइट वर्जन जो है हमारा वो रन हुआ, जिसमें स्कोर भी हमारा जो है फाइव लाख फोर्टी थाउजेंड के पास आया। मतलब एक्चुअल में देखा जाए ना तो बजट के हिसाब से आपको यहाँ पे डिवाइस के अंदर परफॉर्मेंस जो है वो अच्छी नहीं मिलती है, काफी छोटा चिपसेट देखने को मिलता है। मतलब एक्चुअल में इस बजट के अंदर कंपटीशन में अगर हम देखें तो फ्लैगशिप चिपसेट्स मिलने शुरू हो जाते हैं। मतलब मीडियाटेक की ही बात करूं तो Dimensity 9000 मिल जाता है आपको, स्नैपड्रैगन की अगर हम बात करें तो ट्रिपल एट मिलना शुरू हो जाता है, इवन स्नैपड्रैगन का एट जेन वन मिलता है आपको यहाँ पे, और इवन एट प्लस जेन वन भी अब आपको मिलने लग गया है। तो देखा जाए कॉम्पिटिशन के अंदर इतने तगड़े फ्लैगशिप चिपसेट आ रहे हैं, उस हिसाब से यहाँ पे डिवाइस के अंदर आपको परफॉर्मेंस जो है वो अच्छी देखने को नहीं मिलती है। मतलब हैवी टास्क की मैं बात करूं तो वो यहाँ पे आपके डिवाइस के अंदर अच्छे से नहीं होंगे। गेमिंग की बात करूं तो कैजुअल जो हमारी लाइट गेम होती है वो आप यहाँ पे खेल सकते हैं। इवन जो स्टोरेज है ना हमारी, वो भी आपको यहाँ पे स्लो देखने को मिलती है। यूएफएस 2.2 की आपको स्टोरेज मिलती है। टेस्ट के जो हमारे रिजल्ट आए वो भी आप देख सकते हैं, नॉर्मल रिजल्ट आए। तो वही बात है, लाइट गेमिंग करनी हो आपको, यहाँ पे normal day to day task करने हो तो वो आपके काम यहाँ पे डिवाइस के अंदर हो जाएंगे, लेकिन आपको यहाँ पे एक अच्छी परफॉर्मेंस बजट के हिसाब से नहीं मिलती है। इसके अलावा वैसे डिवाइस के अंदर जो मुझे चीज अच्छी नहीं लगी वो है कि आपको यहाँ पे ना ब्लोटवेयर देखने को काफी सारा मिल जाता है।
मतलब यार अब देखा जाए ओप्पो को एक चीज समझनी चाहिए, ये इनकी एक किस्म से फ्लैगशिप सीरीज है। मतलब ये तीस हजार रुपए के रेंज में आता है डिवाइस, फिर एक चालीस हजार के रेंज में आता है, फिर एक पचास हजार के रेंज में आता है। तो आप उन सब में इस पूरी सीरीज के अंदर ब्लोटवेयर क्यों इतना दे रहे हो? और ऊपर से इतने सारे रिकमेंडेशंस आते रहते हैं जगह जगह पे, मतलब एक्चुअल में ना पूरा एक्सपीरियंस जो है वो डिवाइस का हमारा खराब हो जाता है। इस सीरीज के लिए तो मेरी रिक्वेस्ट ओप्पो से कि प्लीज इस सीरीज से आप हटा दो। अब इससे कम के बजट में अगर देते हो तो बंदा समझ सकता है, लेकिन इस बजट के अंदर, इससे ऊपर के जैसे पचास हजार के बजट के अंदर अगर आप इतने सारे रिकमेंडेशंस देते हो तो एक्सपीरियंस काफी खराब हो जाता है। वैसे आपको यहाँ पे कलर्स ओ एस थर्टीन मिल जाता है जो कि बेस्ड हमारे एंड्रॉइड थर्टीन पे, और कई सारी कस्टमाइजेशंस आपको देखने को मिलती है जो कि आप अप्लाई कर सकते हो। साथ ही अगर मैं बात करूं डिवाइस के डिस्प्ले के बारे में तो यहाँ पे आपको डुअल कर्व डिजाइन तो मिलता ही है। ये हमारा 6.7 इंच का डिस्प्ले है AMOLED पैनल के अंदर, जिसमें आपको फुल एचडी प्लस रेजोल्यूशन मिलती है, 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ब्राइटनेस, कलर्स मुझे काफी सही लगे, मतलब आप कंटेंट देखने में तो अच्छे से डिस्प्ले को आप इंजॉय करोगे। आपको एच डी आर टेन प्लस का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। उसके साथ आपको यहाँ पे 120 हर्ट्ज का जो रिफ्रेश रेट मिलता है तो उसके अंदर स्क्रॉलिंग करने में आपको स्नैपी सा फील होगा, लेकिन बहुत सारी ऐप्स के अंदर ये एक्चुअल में हमारा 60 हर्ट्ज पे आ जाता है। इस चीज पे थोड़ा काम होना चाहिए कि 120 हर्ट्ज का पे अगर हम सेट करते हैं डिवाइस को तो वो सारे ऐप्स के अंदर उसी तरीके से चले और आपको वैसा एक्सपीरियंस मिले, वरना क्या फायदा। अब इसके साथ डिवाइस की अगर मैं बात करूं ऑडियो आउटपुट के बारे में ना, तो मैं आपको एक बहुत ही शॉकिंग सी और बहुत ही अजीब सी चीज बताऊंगी गाइस। मतलब यहाँ पे ये देखो, ये जो हमारा डिवाइस है रेनो 10, ये है हमारा थर्टी थ्री थाउजेंड रुपीज के प्राइस का डिवाइस। और अगर मैं बात करूं इसी के हमारा इसी सीरीज का रेनो 10 प्रो के बारे में ना, ये हमारा फोर्टी थाउजेंड रुपीज के बजट में आता है। और मैं आपको बताऊं फोर्टी थाउजेंड वाले के अंदर आपको सिंगल स्पीकर देखने को मिलता है, बॉटम वाला सिर्फ। और जो हमारा थर्टी थ्री थाउजेंड रुपीज का डिवाइस है जिसकी हम आज Unboxing कर रहे हैं, इसके अंदर आपको डुअल स्पीकर्स मिलते हैं। मतलब मुझे समझ में नहीं आ रहा है ये क्या हो रहा है। एक्चुअल में ओप्पो को ना चेक करना चाहिए, मतलब जो डिजाइनर्स एक्चुअल में बैठे हुए हैं ना, मेरे को लग रहा है वो चाहते ही नहीं है कि ये वाला फोन बिके। तो प्लीज ओप्पो से रिक्वेस्ट है अपने अपने डिजाइन के ऊपर नजर डालें, क्योंकि फोर्टी थाउजेंड रुपीज के बजट में आपने वो चीज को हटा दिया, लेकिन थर्टी थ्री थाउजेंड में आप दे रहे हैं तो बहुत ही अजीब सा लग रहा है यार, एक ही सीरीज में हम बात कर रहे हैं। और एक्चुअल में देखा जाए जो डुअल स्पीकर होता है ना, वो हमारा एक बहुत ज्यादा कॉस्टली चीज नहीं है जो आपने चालीस हजार रुपए वाले फोन में से हटा दी है। अब बात करते हैं इस फोन की। इसके अंदर आपको जैसे डुअल स्पीकर्स मिलते हैं तो आपको यहाँ पे ऑडियो आउटपुट जो है वो काफी अच्छा देखने को मिल जाता है, मतलब अच्छा सुनने को मिल जाता है, जिसमें आप कंटेंट को एंजॉय करेंगे, म्यूजिक को एंजॉय करेंगे। यहाँ आप सुन सकते हैं एक सैंपल।
ਕਿੱਥੇ ਗਈ ਹਾਏ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਦੀ ਸ਼ਾੜੀ ਓ ਮਾਈ ਗॉड ਉਹ ਲੱਗਦੀ ਹਾੜੀ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਉਹ ਕਰ ਗਈ ਨਾੜੀ किल करना।
इसके साथ अगर मैं बात करूं डिवाइस के यहाँ पे कैमरास के बारे में, तो यहाँ पे आपको कैमरा सेटअप जो है वो काफी सॉलिड वाला देखने को मिल जाता है। मतलब चौसठ मेगापिक्सल का मेन कैमरा आपको मिल रहा है, उसके साथ बत्तीस मेगापिक्सल का जो टेलीफोटो है उसके अंदर आपको I am x seven zero nine का सेंसर मिलता है, साथ ही आठ मेगापिक्सल का हमें मिलता है अल्ट्रा वाइड और आपको बत्तीस मेगापिक्सल का मिलता है सेल्फी कैमरा। कैमरा के अंदर यहाँ पे मैंने कई सारे जैसे सैंपल्स क्लिक किए तो मुझे अभी इनिशियली तो कैमरा काफी अच्छा लगा, मतलब फोटोग्राफी के हिसाब से हम बात करें, आप देख सकते हैं मैं आपको सैंपल्स दिखा रही हूँ। चौसठ वाले की जो मेन वाले की हमारी पिक्स आ रही है काफी अच्छी लग रही है। इवन आपको जो बत्तीस वाला हमारा टेलीफोटो मिलता है उसमें पोर्ट्रेट मोड में हमारी पिक्स काफी अच्छी आ रही है, उसके अंदर डेप्थ इफेक्ट काफी अच्छा वाला देखने को मिल जाता है, एज डिटेक्शन अच्छा देखने को मिल जाता है। आठ वाला अल्ट्रा वाइड जो वो हल्का सा सॉफ्ट लगेगा आपको, लेकिन उसमें कोई कलर शिफ्ट देखने को नहीं मिलता है। ओवरऑल जो मैंने डिफरेंट डिफरेंट सैंपल्स लिए पिक्स आपको अच्छी मिल जाती हैं। इवन सेल्फी कैमरा के अंदर भी आपको डिटेलिंग अच्छी देखने को मिलती है, स्किन टोन को मेंटेन कर पा रहा है। बैक में अगर आपके लाइट हो तो ब्लो नहीं कर रहा और आपको बुके मोड के अंदर भी अच्छे एज डिटेक्शन के साथ यहाँ पे सेल्फीज मिल जाती हैं। तो कैमरा देखा जाए मुझे यहाँ पे पिक्स के सबसे तो अच्छा लगा। अब बात करें वीडियोग्राफी के बारे में, तो यहाँ पे डिवाइस के अंदर आप फोर के रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, बैक से, फ्रंट से नहीं कर सकते। फ्रंट में फुल एचडी में वीडियो रिकॉर्डिंग करने की आपको ऑप्शन मिलती है, जिसमें आपको स्टेबलाइजेशन यहाँ पे देखने को नहीं मिलता है। वैसे क्वालिटी वाइज स्टिल वीडियो लेने के लिए ठीक है। बैक कैमरा की मैं बात करूं तो फोर के में जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं, अगर आप यहाँ पे जो साइड में स्टेबलाइजेशन है इसको ऑन करेंगे तो आपका जो डिवाइस है वो फोर के से शिफ्ट हो जाएगा फुल एचडी में, मतलब कि आप फोर के में एक स्टेबल वीडियो नहीं ले सकते। यहाँ आप सैंपल देख सकते हैं कि अनस्टेबल सा वीडियो आपको मिलता है फोर के थर्टी एफ पी एस पे, जिसके अंदर आपको काफी ज्यादा जर्की और शेकी सा लगेगा। हालांकि क्वालिटी वाइज अच्छा है, अगर स्टिल वीडियो लेना हो ना तो फोर के के अंदर क्वालिटी आपको काफी अच्छी देखने को मिल जाती है। सो गाइस ये था हमारा Reno 10 5G, जो कि देखा जाए अभी मैंने आपको बता दिया क्या क्या पॉजिटिव क्या क्या नेगेटिव है डिवाइस के अंदर। वैसे मैं कुछ टाइम टेस्ट करके आपको डिटेल में रिव्यू में बता दूंगी और अच्छे से जल्दी ले आऊंगी मैं इसका रिव्यू, क्योंकि वैसे भी हमारा डिवाइस थोड़ा पुराना हो चुका है, तो जल्दी से जल्दी मैं इसका रिव्यू आपके लिए ले आऊंगी, जिसमें हम बात कर लेंगे बैटरी बैकअप के बारे में, यहाँ पे हीटिंग थ्रॉटलिंग के बारे में, चार्जिंग टाइम के बारे में, नाइट कैमरा की क्वालिटी के बारे में और कई सारी चीजों के बारे में। सो वीडियो जरूर देखिएगा। अगर आपको नोटिफिकेशन नहीं आ रहे हैं मेरे चैनल के, तो मेरे चैनल पे जाके आप वीडियोस देखेंगे तो आपको वहां पे सारे वीडियोस मिल जाएंगे। मतलब ये जो रेनो की टेन सीरीज है इनके रिव्यूज भी मैं डाल चुकी हूँ। सो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें।